नमस्कार मैं पवन शुक्ला आप लोग का फिर एक बार स्वागत करता हूँ अपने चैनल पे 20 सालों का तजर्बा लगातार आपको इन वीडियोस के माध्यम से देता जा रहा हूँ आप beginner हैं, intermediate level पे हैं या advanced level पे हैं हर level के लिए हमारे चैनल पे आपको वीडियोस मिलेंगी examples के साथ बहुत ही आसान भाषा मिया आपको यहां पे जितनी भी lessons हैं वो करवाई जाते हैं तो अगर आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe करें आज के lesson में हम सीखेंगे 1800 sentences कैसे बनाएं जी हाँ 1800 sentences कैसे बनाएं आपने सही सुनाएं बहुत ही simple way में आपको मैं बताऊंगा साथ में कुछ grammar की भी knowledge दूँगा और 1800 sentences ready made जब तक यह video खतम होगी आप 1800 sentences बनाने like हो जाएंगे बहुत आसान तरीके से हो जाएंगे वीडियो last तक देखीगा बहुत interesting है बहुत आसान तरीके से है इसमें आप कुछ grammar का भी part सीखेंगे और साथ में जो 1800 ready made sentences आप बना सकते हैं वो तो सीखेंगे सीखेंगे जहां इससे पहले भी 700, 400, 500 ऐसी वीडियोस और आगे भी कई सारी वीडियोस आपको regular मिलेंगी काफी सारे sentences मना लेते हैं तो आएए शुरू करते हैं इस वीडियो को आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ पहली slide में आप देखिए this और that और these और those का use सीखते वे हम लोग इन 1800 sentences की तयारी करेंगे जी हाँ this और that these और those यह चार वर्ड ऐसे हैं जब हम tense की शुरूआत करते हैं most ignored words हैं यह सबसे ज़्यादा हम इनके बारे में लापरवा रहते हैं यह तो हमें आता है कई बच्चे जो English minimum school में पढ़ते हैं उन्हें लगता है यह तो हमें आता है हमें तो सर्थ tense करवाई है हमारे हाँ इंडिया में एक और problem एक mentality है कि हमें tense अचे शुरू करवाओ जी और जल्दी से जल्दी English करवादो ऐसा नहीं होता कोई भाषा एक तपस्या है बहुत मेहनत लगती है बहुत practice करनी पड़ती है जब तक कि आप उसमें mastery हासिल ना कर लें जब तक कि आप उसमें profession ना हो जाएं tense सीखने के साथ सा translation सीखते सीखते tense active passive narration और modals कर लेना ही English नहीं होता ही English का एक छोटा सा part हो गया important part है पर एक छोटा सा part हो गया माफ कीज़े तो इन वीडियोस में आपको वो सारी जानकारी भी मिलेगी कि tense में translation में narration में क्या आसान हो सकता है कैसे आपकी help हो सकती उसके बारे में आपको बहुत सारी जानकारी examples के साथ बहुत ही easy language में दे गई है आप जाकर नों वीडियोस को देखिए अगर पसंद आए तो subscribe करिए उसको share कीजिए like करिए अगर कुछ कमिया आपको दिखाई देती है मेरे like कोई सुझाव है सला है तो उसको भी please जरूर दीजिए तो आईए this or that और these दोस्त के बारे में जानते हैं पहले मैं आपको बता दूँ इन चारों की जरूत के होती है कई बार क्या होता है लिखते वक्त या बोलते वक्त हम कई सारे इशारा करके बाच्चीत करना पसंद कर लिखने है जैसे वर्स हम बोलते हैं आपने देखा बड़े common है common वर्स हैं हिंदी में तो बहुत आसान हो गया English में चूकि हम टैंस से ही शुरू करते हैं तो यह वो वर्स है जो रह जाते हैं इसलिए इंपोर्टेंट हो गया तो आईए देखिए singular और plural के according इसे भी लेना होगा इसे भी समझ तो आपना बहुत जरूरी है पूरी English या कोई भी भाषा है जैसे में Hindi में बोल रहा हूं मैं खेल रहा हूं इसकी जगे मैं यह नहीं कह सकता तुम खेल रहा हूं तो यह sentence घला तो यह क्यों क्यों कि मुझे पता है कि आपके साथ हो नहीं लगता मैं के साथ हो लगता है लेक पर ले एक दूसरी भार्षा है विदेशी भार्षा है second language है तो इसलिए इन सारी चीजों का ध्यान देना होता है तो this और that पहली चीज़ देखी slide में पास के person place thing के लिए place का मलब यह मेरा school है person के लिए मेरा भाई है thing के लिए यह मेरा pen है के लिए use होता है pass की तरफ जब हम इशारा करके बोले तब he is my brother और this is my brother में एक फरक है इसको समझनी कोशिश करें he is my brother में क्या होता है वह मेरा भाई है मैं common में चाहिए मेरा भाई सामने है या नहीं है मैं उसका जिकर करना हूँ but this is my brother तो मैं हो सकता मेरे सामने खड़ा हूँ मैं फोटो में देख रहा हूँ या किसी वीडियो में देख रहा हूँ तो मैंने बताया रहे this is my brother यह तो मेरा भाई है तो इशारा करके एक indication दिया मैंने तो यह फरक है person place thing के बारे में जानेगे that का बला past के लिए हमने किया तो इसका opposite दूर के लिए मालनों कोई चीज दूर हो तो उसके लिए एक word ची है तो इसके लिए जो teacher से प्रोफेसर से उन्होंने that बनाया जो इसके भाशा के विग्यानिक है जिने grammar in का जाता है उन्होंन that अच्छा तो दो चीज़े हो गई this past के लिए और that दूर के लिए तीसरी important बात यह singular subject के लिए होता है जैसे this is my copy एक के लिए singular और plural बहुत important है चाहे वो subject हो चाहे वर्वो चाहे वो समानू place person thing यह भी singular और plural होते हैं इसके पर बहुत सारी वीडियो मुना रखी है अब जाकर महां देख सकते हैं यह base है अगर यहां पर गलती कर दी मैं के साथ हो लगा दिया मैं एक teacher हो तो आप चाहे कितने भी educated person हो एक अच्छा impression नहीं जाएगा grammatically यह गलत हो गया सब जानते हैं मैं एक teacher हो होता है तो ऐसे English का भी एक अपना rule है हर भाशा का अपना एक rule है उसी के according चलना होता है चोटी चोटी गलतियां बड़ी गलती में सावित हो जाती है तो आइए देखिए दोनों हो गए है इसके मैं आपको कुछ examples देना चाहूंगा पहले structures के example लेजिए तीन तरह के structures मैं आपको दूँगा क्योंकि English में या किसी विभाशा में तीन प्रकार के वाकि होते simple, negative और interrogative और उसके बाद मैं आपको इसी के साथ vocabulary भी दूँगा ताकि आपको इनके साथ कैसे use करके इनके combination से आपको sentences मनाने हैं लगभग 18 होके आसपस ये sentences मन जाएंगे आईए देखिए पहले कुछ examples इनका देदू जैसे this is a pen, these are pens ये इशारा past के लिए इस slide में ग़या है तो ये भी past के लिए बढ़ चीजे बहुचन होगी कई सारी हो गए, एक pen है, this is a pen ये एक pen है, these are pens, ये कई सारे pen है ये past के लिए होगी, इशारा करके, that is a pen दूर के लिए, these are pens, those are pens, ये भी दूर के लिए Even though ये होग And these are pens, Those are pens, ये बहुचन के लिए क्योंकि चार example से आपने देखा कि past के लिए this और these होता है और दूर के लिए that और those होता है अब ये दो-दो क्यों हैं क्योंकि subject भी तो दो तरह कें singular और plural एक बचन और बहुँ बचन तो ये words बनाने पड़े ताकि हम अपनी बात को अच्छी तरह से कह सकें जो हम कहना चाहते हैं उसका पूरा मतलब निकले तो आईए पहले तीन structure देखिए इसके बाद में मैं आपको vocabulary बताओंगो जो इनके साथ आपको use करनी है पहला है this that के साथ is verb मैंने is rm लिया है इसमें यानि कि is rm इसके इलावा this that these those ये words मैंने लिये हैं और इनी से मैं आपको simple negative और interrogative आज मैं बताने जा रहा हूँ this or that is my our your his her there इनके साथ आपको 25 vocabulary मिलेगी तो एक तरह से ये 300 वाक्य इन से आपके बन गए this is my into 25 this is our into 25 ऐसे this से एक एक करके बनाईए फिर that से एक करके बनाईए तो आप देखेंगे कि 25 into 6 1500 होगे 1500 into 2 300 होगे ये बन गया अब आएए दूसरी स्लाइट देखें इसका negative देखें negative sentence कैसे बनेगा this और that के साथ is not negative में तीसरे नुमर के not आ जाता है my our your his her there के साथ जो blank आपको दिखाए दे रहा है इसमें is को हम पहले ले आंगे आप लोग को पता होगा कि word में हम question में हम हमेशा word को पहले ले आते हैं subject से इसके बार में काफी सारी वीडियोस बना रखी महापे आप जाके देख सकते हैं तो इसी तरह इसमें भी word को हम पहले ले आए फिर this or that, यानि subject है, वो बाद में आ गया, my, your, his, your, our, his, are, यह सारा है, इसके साथ, इसके साथ 25 वर्ड अगर आप लगाएंगे, तो इस तरह से यह 300, 300, 300, आपके 900 sentences तयार हो जाएंगे, अब आईए हम बात करते हैं, these और दोस की, these और दोस की भी ऐसे मैं आपको तीन structures बहुत आसान लग रहा है, हो सकता है, आपके लिए आसान हो, लेकिन ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं, जिनके लिए ये भी आसान नहीं है, तो ये वीडियो उनके काम की हैं, basic level पर ये वीडियो, वैसे सीखने को तो कोई भी सीख सकता है, जितनी जानकारी या दिए हैं, ये क my our your तो these और are फिर my के साथ ऐसी these के साथ my your our his our इस सभी का यूज़ कीजिए इसी तरह दूसरी स्लाइड में हम देखते हैं दूसरी स्लाइड में these those are not ये negative बन गया इसके साथ भी वर्ड है my our your his our there इनके साथ अगर आप बनाएंगे 300 ये बन गए इसके बाद तीसरी और आखरी स्लाइड इसकी देखते हैं उसके बाद vocabulary में आपको बताने जा रहा हूँ जो इसके साथ आप यूज़ करेंगे उसमें भी ध्यान रखना है थोड़ा क्या ध्यान रखना मैं बताऊंगा आर को आप आगे ले आईए उसके बाद दीस दोस माई योर आवर हिस हर देर ये वर्डों के लाश्ट में कोश्चन मारक आप देख रहे हैं ये जरू लगाईएगा तो इस तरह से ये आप जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस तरह से अगर आप इखटे करेंगे ये 25 वर्ड्स हैं वैसे तो ये 50 हैं लेकिन singular और plural मैंने दोनों दे रखे हैं तो उसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये सारी ये वर्ड पहली स्लाइड में आप देखिए इसमें singular form है पार्ट वन है पार्ट वन आप दिस और देट के साथ ही उसकरेंगे पार्ट टू जो वकेबलरी मैं आपको बताऊंगा वो आप दीज और दोस के साथ ही उसकरेंगे क्योंकि उसमें मैं plural form बताऊंगा तो आईए देखिए इस स्लाइड में कितने वर्ड्स हैं पैन, कॉपी, बैट, रजिस्टर, बैग, की, बुक, पैंसिल, टॉय, वाच, बॉक्स, अम्परेला, नाइफ, हाउस, कार, बाइक, स्कूटर, शॉप, यहाँ पे एच्छ है यह, शॉप, कंपनी, फोन, बैड, चेर, डेस्क, रबर, ग्लास इसमें से बहुत, लगबग, सभी, बहुत आसान वर्ड्स लिए, मैंने, इनकी हिंदी आपको पता होगी, लेकिन अगर नहीं पता है, तो जो दो, चार वर्ड्स बचे हैं, उनको आप डिक्शनरी में देख लीजेगा, दरवाई से यह वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो यह पार्ट वन था, पार्ट वन को पार्ट वन के साथ यूज़ करेंगे, यानि दिस और देट वाले के साथ, जो मैंने तीन इस्ट्रक्शर्स बताएं, उनके साथ आप यूज़ करेंगे, उसके बाद जो दीज और दोज है, उसके लिए मैं आपको यह से किन्ड यह सारे वर्ट थे, 25 हैं, यह जो मैंने अभी आपको वर्ट दिये थे, उसी का ही प्लूरल है, ताकि आप ज़्यादा कन्फ्यूस ना हो, दोनों पार्टों में सेम वर्ट मैंने रखें, इनको आपको उनके साथ यूज़ करना है, 25 के साथ जो मैंने आपको बताया है, तो जिसमें आज के अगर इसको एक ही करके लगाईए, आप नहीं वीडियो देखी है और यह तो मुझे आता है, जी नी, इसके प्रैक्टिस कीजिए, आपके दिमाग में प्रैक्टिस करने से क्या फायदा होगा, एक तो जो यह वोकैबलरी आई है, वो बढ़ेगी आपकी, प उसके बारे में भी आपको जानकारी बढ़ी, तो मैं उमीद करता हूँ कि अगर आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है, भगवान करें अच्छी हो, तो आप इस वीडियो में हो सकता है, उतना ना सीख पाए हो, आपके सीखने लाग ना हो, लेकिन यह वीडियो हर उस बच नहीं पा रहे हैं, तो मेरी कोशिश यही है कि 20 सालों का तो जरुबा इन वीडियो के माध्यम से पूरे देश में पहुचे, इसका इंग्लिश वर्जन भी मैं बहुत जल्दी लाने वाला हूँ, हिंदी में जो आप क्लास ले रहे हैं, वो हिंदी में हैं, जो इंग्लिश होगा, वो इंग्लिश टू इंग्लिश होगा, ताकि इसका फाइदा पूरे फिर वर्ड लेवल के बच्चों को मिले, तो मैं उमीद करता हूँ कि आज की वीडियो बहुत महनत की है, वर्ड्स को ढोड़ने में, फिर इसको केटेग्राइज करने में, सेट करने में, होगे, बाकि अगर आप मेडियम लेवल के स्टूरेंट्स हैं, अगर आप स्टूरेंट हैं या आप हाई लेवल के स्टूरेंट हैं, तो आपके लिए बहुत सारी वीडियो सा अलड़ी इस चैनल पर दी हैं, और लगातार अपलोड होती रहती हैं, ऐसा कोई टापिक नहीं हैं, जो आपको इस चैनल पर नहीं मिलेगा, तो मिलते हैं आप से अगली वीडियो में, बहुत-बहुत धन्यवाद, God bless you.